संक्षिप्त महाभारत के शांति पर्व में नारद जी का अनेकों नामों के द्वारा भगवान जी की स्तुति करना। भीष्म जी कहते हैं, युधिष्ठिर, मैंने श्वेत द्वीप निवासी पुरुषों की स्थिति का वर्णन किया। अब देवर्षि नारद जी जिस प्रकार श्वेत द्वीप में गए, उस प्रसंग को सुना रहा हूँ। ध्यान देकर सुनो। उस महान द्वीप में पहुंचकर देवऋषि नारद जी ने जहाँ जब वहाँ के चंद्रमा के समान कांतिमान पुरुषों को देखा तो मस्तक झुकाकर प्रणाम किया और मन ही मन उनकी पूजा की। तत्पश्चात श्वेत द्वीपवासी पुरुषों ने भी नारद जी का सत्कार किया। फिर वे भगवान जी के दर्शन की इच्छा से उनके नाम का जप करने लगे और कठोर नियमों का पालन करते हुए वहाँ रहने लगे। नारद जी ने वहाँ अपनी दोनों बाहें ऊपर उठाकर एकाग्रचित होकर निर्गुण सगुण रूप विश्व आत्मा भगवान नारायण की इस प्रकार स्तुति करी। देव देवेश्वर, आपको नमस्कार है। आप निष्क्रिय, निर्गुण और समस्त जगत के साक्षी हैं। क्षेत्रज्ञ, पुरुषोत्तम अर्थात क्षर अक्षर पुरुषों से उत्तम, अनंत पुरुष, महापुरुष, पुरुषोत्तम अर्थात परमात्मा, निर्गुण, प्रधान, अमृत, अमृताख्य, अनंताख्य, व्योम, सनातन, सद, सत, अव्यक्त, व्यक्त, अव्यक्त, रित धामा, अग्निदेव, वसुप्रद, प्रजापति, सुप्रजापति, वंशपति, महाप्रजापति, ऊर्जस्पति, वाचस्पति, जगतपति, मनस्पति, दिवसपति, मरुतपति, सलीलपति, पृथ्वीपति, दीवपति, पूर्णिवास, महाप्रलय के समय जगत के आधार रूप, गुह, ब्रह्म पुरोहित, ब्रह्मकायिक, महाराजिक, चातुर महाराजिक, भासुर अर्थात प्रकाशमान, महाभासुर, सप्त महाभाग, याम्य, महायाम्य, संज्ञा संज्ञ, तुषित, महातुषित, परमर्दन अर्थात मृत्यु रूप, परिनिर्मित, अपरिनिर्मित, वशवर्ती, अपरिनिंदित, अपरिमित अर्थात अनंत, वशवर्ती, अवशवर्ती, यज्ञ, महायज्ञ, यज्ञ संभव, यज्ञ योनि, यज्ञ गर्भ, यज्ञ हृदय, यज्ञ स्तुति, यज्ञ भाग हर, पंचयज्ञ, पंचयज्ञ काल कर्तप्रति अर्थात अहोरात्र, मास, ऋतु, अयन और संवत्सर रूप काल के स्वामी।
पांचरात्रिक, वैकुंठ, अपराजित, मानसिक, नामांसिक अर्थात संपूर्ण नामों के नामी, पर स्वामी अर्थात परमेश्वर, सुस्त्रात, हंस, परमहंस, महाहंस, परम याज्ञिक, सांख्ययोग, सांख्यमूर्ति, अमृतेश्य, हिरण्येश्य, देवेश्य, कुशेश्य, ब्रह्मेश्य, पद्मेश्य, विश्वेश्वर और विश्वक्सेन आदि आप ही के नाम हैं। आप ही जगत वंद्य अर्थात जगत में ओत प्रोत तथा जगत की प्रकृति हैं। अग्नि आपका मुख है। आप ही वड़वा नल आहुति, सारथी, वशटकार, ओमकार, तप, मन, चंद्रमा, नेत्र, आज्य अर्थात घृत, सूर्य, दिग्गज, दिग्भानु, दिशाओं को प्रकाशित करने वाले, विदग भानु, कोनों को प्रकाशित करने वाले तथा हयग्रीव हैं। आप प्रथम तीसोपर्ण मंत्र, ब्राह्मण आदि वर्णों को धारण करने वाले तथा पंचाग्नि रूप हैं। नाचिकेत नाम से प्रसिद्ध त्रिविध अग्नि भी आप ही हैं। आप शिक्षा, कल्प, व्याकरण, छंद, निरुक्त और ज्योतिष नामक छह अंगों के भंडार हैं। प्राग ज्योतिष, ज्येष्ठ सामक, सामिक व्रतधारी, अथर्वशिरा, पंच महाकल्प, फैनप आचार्य, बालखिल्य, वैखानस, पूर्ण योग, पूर्ण विचार, युग आदि, युग मध्य, युगांत, अखंडल अर्थात इंद्र, प्राचीन गर्भ, कौशिक, पुरुष्टुत, पुरोहुत, विश्वकृत अर्थात विश्वकर्मा, विश्वरूप, अनंत गति, अनंत भोग, अनंत अनादि, अमध्य, अव्यक्त मध्य, अव्यक्त निधन, व्रतवास अर्थात व्रत के आश्रय, समुद्रवासी, यशोवास अर्थात यश के निवास, तपोवास अर्थात तप के अधिष्ठान, दमामास अर्थात संयम के आधार, लक्ष्मी निवास, विद्यावास, कीर्त्यावास, श्रीवास, सर्ववास अर्थात सबके निवास स्थान, वासुदेव, सरछंदक अर्थात सबकी इच्छा पूर्ण करने वाले, हरि है, हरिमेध अर्थात यज्ञ, महायज्ञ भाग हर, वरप्रद, सुखप्रद, धनप्रद, हरिमेध अर्थात भगवत भक्त, यम, नियम, महानियम, कृच्छ्र, अतिकृच्छ्र, महाकृच्छ्र, सर्वकृच्छ्र, नियमधर, निवृत्त ब्रह्म अर्थात ब्रह्म रहित, प्रवचनगत, व्याख्यान परायण, पृश्नि गर्भप्रीत, प्रवृत्त वेद क्रिया अर्थात वैदिक कर्मों के प्रवर्तक, आज सर्वगति, सर्वदर्शी, अग्राह्य, अचल, महाविभूति, महात्म शरीर, पवित्र, महापवित्र, हिरण्य में बृहद, अप्रतकर्य अविज्ञेय, ब्रह्मापत्य, प्रजा की सृष्टि करने वाले, प्रजा का अंत करने वाले, महामायाधारी, चित्रखंडी, वरद, पुरोडाश ग्रहण करने वाले, गताध्वर अर्थात समाप्त यज्ञ, छिन्न तृष्ण अर्थात तृष्णा रहित, छिन्न संशय, सर्वतोव्रत अर्थात सर्वव्यापक, निवृत्त रूप, ब्राह्मण रूप, ब्राह्मण प्रिय, विश्वमूर्ति, महामूर्ति बांधव, भक्तवत्सल तथा ब्रह्मण्य देव आदि नामों से पुकारे जाने वाले परमेश्वर आपको नमस्कार है। मैं आपका भक्त हूँ और आपके दर्शन की इच्छा से यहाँ उपस्थित हुआ हूँ। एकांत में दर्शन देने वाले आप परमात्मा को बारंबार नमस्कार है। भीष्म जी कहते हैं, इस प्रकार गोह तथा सत्य नामों से जब नारद जी ने भगवान जी की स्तुति की तो उन्होंने विश्व रूप धारण करके उन्हें दर्शन दिया। उनके श्री विग्रह का कुछ भाग चंद्रमा से भी अधिक निर्मल और कुछ भाग चंद्रमा से विलक्षण था। कोई अंग अग्नि अग्नि के समान दैदीप्यमान और कोई नक्षत्रों के समान जाजल्यमान था। शीर का कोई स्थान तोते के पांख के रंग का, कोई स्फटिक मणि के समान, कोई कज्जल राशि के समान, कोई स्थान सोने के रंग का, कोई मूँगे के समान और कोई श्वेत वर्ण का था। कुछ भाग श्वेत वैदुरी के समान, कुछ नील वैदुरी के समान, कुछ इंद्रनील मदीन के तुल्य, कुछ मोर के कंठ के रंग का तथा कुछ मोती की माला के समान था। इस प्रकार वे सनातन भगवान अपने विग्रह में नाना प्रकार के रंग धारण किए हुए थे। उनके हजारों नेत्र, हजारों मस्तक, हजारों पैर, हजारों उदर और हजारों हाथ थे तथा कहीं कहीं उनकी आकृति स्पष्ट नहीं जान पड़ती थी। वे एक मुख से ओंकार रहित गायत्री का जप तथा अन्य मुखों से चारों वेदों और अरण्यकों का गान कर रहे थे। वे अपने हाथों में वेदी, कमंडलू, उज्जलमणि, कुश, मृगचर्म, दंड और धधकती हुई आग लिए हुए थे। उनके चरणों में चरण पादुकाएँ शोभा पा रही थी। भगवान जी का मुख प्रसन्न दिखाई देता था। उनका दर्शन पाकर नारद जी का हृदय प्रसन्नता से खिल उठा और वह चुपचाप उनके चरणों में पड़ गए। तब देवताओं के आदि कारण उन अविनाशी परमात्मा ने नारद जी से कहा, देव ऋषि, महर्षि एकत, द्वित और त्रित मेरे दर्शन की इच्छा से यहाँ आए हुए थे, किंतु उन्हें मेरा दर्शन नहीं हो सका। वास्तव में मेरे अनन्य भक्त के सिवा और कोई मुझे नहीं देख सकता। तुम तो मेरे अनन्य भक्तों में श्रेष्ठ हो, इसलिए मेरा दर्शन कर सके हो। विप्रवर, धर्म के घर में जिन्होंने अवतार लिया है, वे नर नारायण आदि मेरे ही स्वरूप हैं। तुम सदा उनका भजन किया करो। आज मैं तुम पर बहुत प्रसन्न हूँ। यदि मुझसे कोई वर मांगना चाहते हो तो मांग लो। तो नारद जी ने कहा, भगवान, जब आपका दर्शन हो गया तो मुझे तप, यम और नियम सब का फल मिल गया। आपका दर्शन ही मेरे लिए सबसे बड़ा वरदान है। तो भगवान जी ने कहा, नारद जी, मुझे कोई नेत्रों से नहीं देख सकता। तुम जो मुझे देख रहे हो, ये मेरी रची हुई माया का प्रभाव है। मैं सर्वत्र व्यापक हूँ, संपूर्ण प्राणियों का अंतरात्मा हूँ। प्राणियों के शरीरों का नाश हो जाने पर भी मैं नहीं नष्ट होता। मुनिवार, जो लोग मेरे एकांत भक्त हो चुके हैं, वे बड़े सौभाग्यशाली और सिद्ध हैं, क्योंकि रजोगुण और तमोगुण से मुक्त होकर वे मुझमें ही प्रवेश करेंगे। मुनिवार, देखो, मेरे दाहिने भाग में ग्यारह रुद्र, वाम भाग में बारह आदित्य विराजमान हैं। मेरे अग्रभाग में आठ वसु और पृष्ठ भाग में दोनों अश्विनी कुमार स्थित हैं। ये देखो संपूर्ण प्रजापति, सात ऋषि, वेद, यज्ञ, अमृत, औषधि तथा नाना प्रकार के यम नियम भी मेरे शरीर में मूर्तिमान दिखाई देते हैं। आठ प्रकार के ऐश्वर्य भी यहाँ साकार रूप में प्रकट हैं। श्री, लक्ष्मी, कीर्ति, पृथ्वी तथा वेद माता सरस्वती देवी भी मेरे भीतर विराजमान हैं। उनका दर्शन करो। देखो, ये नक्षत्रों में श्रेष्ठ ध्रुव दिखाई दे रहे हैं। बादल, समुद्र, सरोवर और नदियों को भी मूर्तिमान देख लो। ये चार प्रकार के पितृगण शीर धारण करके प्रकट हुए हैं। इनके साथ ही मेरे अंदर रहने वाले सत्य आदि गुणों का भी अवलोकन करो। मैं ही देवताओं और पितरों का पिता हूँ तथा हयग्रीव रूप धारण करके समुद्र के भीतर वायव्य कोण में रहता हूँ। सांख्य के आचार्य मुझे विद्या शक्ति से संपन्न एवं सूर्य मंडल में स्थित कपिल कहते हैं। वेद में जिनकी स्तुति की गई है, वे हिरण्य गर्भ मैं ही हूँ। तथा योगी लोग जिनमें रमन करते हैं, वे योग शास्त्र प्रसिद्ध ब्रह्म भी मैं ही हूँ। इस समय व्यक्त रूप धारण करने वाले आकाश में स्थित हूँ। फिर हज़ार युग बीतने पर इस जगत का संहार करूँगा और संपूर्ण चराचर प्राणियों को अपने में लीन करके मैं अकेला ही अपनी विद्या शक्ति से उसके साथ उनके विहार करूँगा।
तदंतर सृष्टि का समय आने पर फिर उस विद्या शक्ति के ही द्वारा संसार की सृष्टि करूँगा। तथा कुछ काल पश्चात त्रेता और द्वापर के संध्यांश के समय मैं दशरथ नंदन राम के रूप में उतार लूँगा। उस समय समस्त संसार के लिए कंटक रूप प्लस कुल खालक राक्षस राज रावण का उनके अनुयायियों सहित नाश करूँगा। फिर द्वापर और कली को की संधि में कंस को मारने के लिए मथुरा में अवतार धारण करूँगा और देवताओं के लिए कांटा बोने वाले बहुत से दानवों का वध करके द्वारकापुरी में निवास करूँगा। वहाँ रहते समय देव माता अदिति का प्रिय करने वाले भूमिपुत्र नरकासुर, मोर तथा पीठ नामक दानव का संहार करूँगा और उनके प्राग ज्योतिषपुष नामक नगर का धन धान्य द्वारका में उठवा ले जाऊँगा। तदंतर बाणासुर का प्रिय और हित चाहने वाले विश्ववंदित देवता महादेव और कार्तिकेय को युद्ध में परास्त करूँगा और हज़ार बाहों वाले बलिपुत्र बाणासुर को जीतकर सौभ विमान में रहने वाले शाल्व आदि वीरों को मौत के घाट उतारूँगा। इतना ही नहीं, महर्षि गर्ग के तेज से शक्तिशाली बने हुए काल यवन का भी मेरे द्वारा नाश होगा। उस समय गिरिव्रज में जरासंध नामक एक बहुत बलवान असुर राजा होगा जो दूसरे राजाओं से वैर मोल लेता फिरेगा, उसका भी मेरी ही बुद्धि के प्रयत्न से नाश होगा। इसी प्रकार धर्मपुत्र युधिष्ठिर के यज्ञ में भेंट लेकर आए हुए समस्त बलवान राजा महाराजाओं के बीच शिशुपाल का मस्तक काटूँगा। महाभारत में सबको परास्त करके भाइयों सहित युधिष्ठिर को उनके राज्य पर बिठाऊँगा। उस समय संसार के लोग यही कहेंगे कि श्री कृष्ण और अर्जुन के रूप में ये नर और नारायण ऋषि जगत का कल्याण करने के लिए क्षत्रिय कुल का संहार कर रहे हैं। इस प्रकार पृथ्वी का भार उतार कर मैं द्वारका के समस्त यादों का भी भयंकर संहार करूँगा। नारद जी, तुम्हारी भक्ति के कारण ये भूत और भविष्य का सारा रहस्य मैंने तुमसे बताया है। भीष्म जी कहते हैं, युधिष्ठिर, विश्वरूपधारी अविनाशी भगवान नारायण इतनी बात कहकर अंतर ध्यान हो गई। तब महातेजस्वी नारद जी भी भगवान जी का मनवांछित अनुग्रह पाकर नर नारायण का दर्शन करने के लिए भद्र का आश्रम की ओर चल दी। ये उपाख्यान नारद जी का ही कहा हुआ है, किंतु मुझे परंपरा से प्राप्त हुआ है।
मुझसे मेरे पिताजी ने जो कहा था, वही मैंने तुम्हें सुनाया है। सौती कहती हैं, शौनक, वैशंपायन जी के मुख से सुना हुआ ये सारा का सारा उपाख्यान मैंने तुम्हें सुना दिया। राजा जन्मेजय ने इसे सुनकर विधि पूर्वक भगवान जी का यजन किया। तुम लोग भी तपस्वी और व्रत का पालन करने वाले हो। नैमिषारण्य में निवास करने वाले प्राय सभी ऋषि देवताओं में प्रधान हैं। सौभाग्यवश तुम सभी इस महायज्ञ में एकत्रित हुए हो। अतः विधिवत हवन करके उन सनातन परमेश्वर का यजन करो।